प्रेश सब्सक्राइब बटन और हिट बाव आइकन फॉर मोर बॉलवड अपडेट्स दोस्तों अक्षे कुमार इन दिनों अपने फिल्म सूरे बंशी को लेकर खूब चचाओं में बने हुए हैं अब पहली बार रोई चेटी के साथ काम करने वाले हैं और इस फिल्म को देखने के लिए अक्षे के फैंस काफी ज्यादा एकसाइटेड भी हैं ने नहीं बलकि खुद अजिदेवगन ने किया है दरसल फिल्म नी बीट के खबर के अनुसार मताबिक अजिदेवगन हाली में एक इंट्रिव्यू में सुर्वंची के बारे में बताया कि जिस हिसाब से फिल्म बनाई जा रही है मुम्किन है कि रोहित की इस फिल्म में एक दंदार लेड़ी पुलिस आफिसर भी किरदार में नजर आने वाली है शायद इसकी तलास चल रही है यानि अक्षे कुमार के साथ फिल्म में लीड अक्ट्रेस एक दंदार पुलिस आफिसर के रोल में हो सकती है और बात करें लीड एक्ट्रेस की तो इसके लिए कई नाम भी सामने आए हैं लेकिन माना जा रहा है कि शायद इस फिल्म में एक बार फिर से अक्षे और कैटरिना की जोड़ी साथ नज़र आने वाली है अगर वाकई में ऐसा होता है तो ये पहली बार होगा जब कैटरिना को पुलिस आफिसर के रोल में जबरदस्ट एक्षन करते हुए देखा जा सकता है वैसे भी रोई चेटी का कोप ड्रामा फैंस को काफी अच्छा लग रहा है सिंगम सिंबा और सूरेवंची के बाद लेडी पुलिस आफिसर के आने के बाद रोई चेटी का ये यूनिवर्स पूरा लगने लगेगा और अब देखना होगा कि अज़ेदेवगन की ये बात कितनी सत साबित होती है वैसा आपको बता दें कि सूरेवंची की शूटिंग हाली में गोवा में शुरू हो चुकी है हाला कि अक्षे ने अभी टीम को जॉइन नहीं किया है फिलाल अक्षे अपनी आने वाली तीन फिल्म में केसरी गुड नीउस और मिशन मंगल में लगे हुए है तो दूस्तों आपको कैनला कैफ अपने इस नए किरदार ने कैसा जचने वाली है अगर कैटरीब चैफ होती है तो आपको कैनला कि फिल्म कितना धवाल मचाएगी और सूर्यं वनस्य जैसे फिल्म को आपको कितना इंतशार है यह आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बागी की ऐसी और भी कबर जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए बॉलिवूड जंक्शन ताकि आपको हर कबर मिले हैं आपे सबसे पहले